इस तर्फ द्राइवर्स इकटे हुए हैं क्या इनको परिशानी हो रही हैं इनकी किस्माद करेंगे जी अपना नाम बताईएगा और बताईएगा इतने साइट जो ट्राइवर्स है किन मुश्किलात में है इसने पर्स सो बोला आप इस प्रहना टंदल से जाओ नए तंडल से मैं पर यातर आपताल है अब जाओ प्रहना टंदल से सारी गारी जो यहां पर इतनी घारीGS उनकले गह है 20 शीमाद और जाब यहां अधने गारी चोड़ा तो होगरे है बागे गारी आने इसने ख़रा गया इसने बोला गारी से यहां से वापस बुढ़ो ना यह टरनल से निकल जाओ ना यहां पर खाने पिने कुछ है ना पानी के लिए कुछ है कि यात्रा की वजह से आपको पुराने टेनल से जाना होगा और गभी इसने बोला आप जा प्राणे टेनल से आप सारी गारे प्राने टेनल से निकलेंगे ह düş tensions कि नियमे उसके साथ निज्ट कोई दुख नहीं है वे तो निग लेगा हमें उसके साथ जाए इसने बहुला आप निकल बाप करने गारी हो जायए ऑजी अनल से सारे घारी जब यहां पर पॉर्ण आप बोलता है आप वापत निकल रहे नाए टेंडल से आज तीन दिन हो गया है कि अपना नाम बताईएगा क्या कुछ परिशानी तमाम ड्राइवर्स को आ रही है जायतन जी मैं गुड मानिंग मैं रियाज बोर रहा हूं मेरी खुद की दो गाड़ी हैं हम चार दिन से यहां होल्ड होएं हमारा मेजर इशू यह है कि हम जा जब अपना बाइपास से निकले थे आगे से कट से हमारे को यहां के लिए वापस तरन किया जो ट्राफिक पिलीश थी उन्होंने बुला कि आपको पराने टंडल से जाना है यह हमारे साथ नामसाफी हो रही है वहां से कुछ गाड़ीया मेरे ऐसी गाड़ीया भी है जिन्होंने हर से ड्रेवर पीसा जाता है ड्रेवर की उपर हर से जलुम होता है मैं खूद दो गाड़ीयों का अनर हों क्योंकि हम भी इन ड्रेव्न को गाली देते हैं जब हमारे पास बाला ठीक नहीं आता है आज मैंने खुद रियली ग्रोंड में यहां पर आया और मैने देखा चार इना से ड्रेवर भुके है हमारी कोई शनवाई नहीं यह अर्मिस्टेशन अमारी बात सुननी रही है बताओ हम भी तो हिंद्सानी है हंद्स्तान हमारे से चलता है हमारे टेक्स से यह जो लोग रोड पे खड़े हो गे मारी गाड़ियों की शिशे तोड़ते हैं इनको उससे एक फोरस से खुद में एक एक सर्फ में हूँ हमारे साथ ये इनसाफ इनसाफ कब होगा हक मिलेगा काम करेंगे वरना चका जाम करेंगे कब तक हम ये शक्ति हम तो हंदिस्तान कब से 47 अजाद हुआ है मगर यह ट्रक ड्रेवर आज़ाद नहीं हुए, हमारे उपर जुलम हो रहा है, वहां से हमारे को बोलते हैं, आप पराने टंडल से जाओ मैं, और यहां पराने टंडल पर पोलते हैं, आप नए टंडल से जाओ, मैं एक अलाके से रहने वाला हूं, आँका मोका आपने किया, हम नौगाम के रहने वाला हैं थोधना नौगाम के अम पराने टंडल पर जाएंगे चार दिर हम वहाँ से गर पहुँँ सकते हैं हम पूरी टिस्टिब कुपारा की गाड़ियंthya पूरी सिरिल की गाड़ियं जमू की गाड़ियं राजीसथान की गाड़ियं पूरीDes Forest Va WirPOS ड्रेवरोंने मूं तक नहीं दोया है और हमें यहां से बोलते हैं अभी पांच सिजार का तेल जला के आप दोबारा वापस जाओ कुछ गाड़ियां रात को वापस गई और वहां से फिर बोला के आप वापस जाओ पराने टंडल से हमारी कोई भी सुनवाई है नहीं हो रही ह तो यह देश चलेगा कैसे अगर सब लोग बन जाएंगे ड्रेवर बनना कोई नहीं चाहता है और एक बंदा व्याइपी बनना चाहता है तो इस आम गृप की बात तो सुनी जाए ना इस अडिमिस्टेशन की तरफ से तो ड्रावर क्या करेंगे आप देखो हमारी गाड़िया चार दिन से यहां खड़ी है तो क्या कुछ लोग है हमारे साथ बाग्यों से बीबात करवाईएगा जो बुजर्ग आपके साथ हैं उन से बीबात करवाईगा हम जानेंगे कितनी परेशानी आप सभी को रही है ताकि हार अथारिटीज जो हैं जल्द से जल्द ये इस बात का जवाब दे कि अगर पहले पुराने टर्नल से जाने को बोला और उसके बाद पुराने टर्नल से गया बोरे दुछी जगा दूसे टर्नल से जाओ एक बुजर्ग शक्स है आपके साथ उन से भी बात मैं उनसे भी जानूंगी कि कितनी परेशानी जो है आप सभी को हो रही है और आप देख सकते हैं जो हाट अनसी बहुत सारे जिनल्द ड्राइवर्स हैं वो इस वक्त हमाई साथ मोजूद हैं और इस परेशानी हम जो है आग पहुंचाने की कोशिश करें तो आखिर में जात जाते एक ही मेरा मेजर इशू ये है कि ड्राइवर को ये समझा जाता है कि ये अनपर गो जे और नेटवर्क इशू के कारण जो है बिलकुल अभी फिलहाल रापता नहीं हो पा रहा है पर आप समझ सकते हैं कि जो एक ड्राइवर की जिन्दगी है वो क्या होती है तिनी मुश्किलात पहले से ही उनको होती है और उसके बाद जब और मुश्किलातों को बढ़ा दि थी तो इनको इनफर्म कर देना चाहिए था यह जो मिसकाशन है इसको जो है अच्छे से सिस्टिमाटिक वे में कम्मनीकेट करना चाहिए था यहां से जा रही है इनको कहां से जाना है पहले इनको वहां बेजा गया तți Azer में औप यह बाद यह लगो बहुता है तो तें Mira ट्रॉक ड्राइवर्स की जो प्रॉब्लम से उन पर गोर किया जाए और जो से हर जाद हल किया जाए इस युम इतकी साथ में गी जाज़त दिखेंगे